बॉल्वूट के दो खानों के बीच होने वाली जंग पर लग गया है वराम जी है हम बात कर रहे हैं बॉल्वूट सूपस्टास सल्मान खान और किंग ओफ रोमैंस शारु खान की सल्मान की सुल्तान और शारुक की रहीज दोनों ही फिल्म में इद के मौके पर रिलीज होने वाली थी कहा जा रहा था कि यह अब तक का सबसे बड़ा क्लैश होगा लेकिन शुरू से ही शारुक इस क्लैश के विरोध में थे फैंस के प्रमोशन के दोरान भी जब एसार के से क्लैश के बारे में पूछा गया तो उन्हें कहा कि उन्हें ये क्लैश लॉजिकल नहीं लगता है बेरहाल इस मामले में कहा जा रहा है कि शारुक ने सल्मान को ईद देते हुए अपने फिल्म रहीज की रिलीज डेट टाल दी है अब ये फिल्म साल 2017 में रिलीज की जाएगी क्योंकि अगस्त के बाद भी बड़े डेट तूसे स्टार्स बुक करा चुके हैं हम आपको बता दे फिल्म रहीज में सार के के साथ एक्टर नवाज उदिन सिद्गी और पाकिस्तानी आक्टर्स माईरख खान है